कई लोग मारूती सुजुकी बलेनों के इकलांजा टोयेटो वर्जन की प्रतिक्षा कर रहे हैं अब इस बाद की पुष्टी हो गई है कि कार भारत में 6 जुन 2019 को लॉंच की जाएगी टोयेटा ने लॉंच की तारिकी गोशन करने के साथ ही कार का एक टीजर वीडियो भी लॉंच किया है हमने जो स्पाई तस्वीरें देखी है उससे ऐसा लगता है कि कार को क्रोम लाइन वाली डील मिलेगी और ये बहुत ही एक मातर चीज है जो इसे बाहर से बलेनों से अलग करेगी अंदर भी कार बलेनों के समान है चाहे वो अफोल्स्टरी हो या डैशबोर्ड लेयाउट का रंग हो सब कुछ एक जैसा ही लगता है यहां तक की 7.00 इंच तस्क्रीन इंफोटेंड मिन सिस्टम भी बलेनों स्मार्ट प्ले यूनेट जैसे ही है ग्लांजा का इंजिन 84 HP 1.2 लीटर K12B पेटोल इंजिन होने की समभावना है जो वर्तमान में बलेनों फेसलिफ्ट को पावर देता है भाविश्य में कुछ समय के लिए माइल्ड हाइब्रिड ओप्शिन पेश किया जा सकता है अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक और शेयर करें और टो अड़ा चानल को सब्सक्राइब करें अगर आपको कोई सवाल या सुझाव है तो कमेंट करके हमें बताए